एक वचन पढ़े, पढ़ेंगे हम, पहला थिस्सलुनीकियों उसका चार अध्याय उसके एक पद से। इसलिए हे भाइयों, यदि तुम, हम तुमसे विनती करते हैं, इसलिए हे भाइयों, यहां पर जितने भी लोग बैठे हैं सबसे हम विनती करते हैं और तुम्हें प्रभु यीशु मसीह में समझाते हैं कि जैसे तुमने हमसे योग्य चाल चलना और परमेश्वर को प्रसन्न करना सीखा है, और जैसा तुम चलते भी हो वैसे ही और भी बढ़ते चले जाओ। अब बाइबल क्या सिखा रही है कि आप जिन चीजों को आपने प्राप्त कर लिया है उसमें आपको और बढ़ते जाना है। बोलिए हालेलुया। आपने हो सकता है कि कुछ सालों से प्रभु को जानते हैं, लेकिन आपको उसी जगह पर सीमित नहीं रहना है, आपको परमेश्वर के ज्ञान में बढ़ते जाना है। बोले हमें बढ़ते जाना है, बढ़ते जाना है। और जब आप बढ़ते जाएंगे परमेश्वर के ज्ञान में, तब आप बढ़ते जाएंगे परमेश्वर की आशीषों में। जब आप बढ़ते जाएंगे परमेश्वर के वचन में, तब आप बढ़ते जाएंगे परमेश्वर की प्रतिज्ञाओं में जो परमेश्वर ने आपके लिए दी हैं। बोले आमीन, हालेलुया। और आपको, आपको इन वचनों को, इन ज्ञान को बढ़ाने के लिए आपको, मेरा आपके साथ एक सुझाव है कि आपको वचनों को अपने घर पर जरूर पढ़ना चाहिए। आपके घर में तीन जन पढ़ने वाले हैं तो आपके घर में सबके पास अलग-अलग आपके पास तीन बाइबल होना चाहिए। आपके पास एक बाइबल से कोई काम मत चलाइए। ये इस ज्ञान को आपको लेना है तो आपके पास खुद की आपकी एक बाइबल होनी चाहिए और आप खुद उसको पढ़ते हैं, क्योंकि आपको यदि एक घर में एक बाइबल है तो आपको पढ़ने का मन हुआ तो आपके कोई दूसरा व्यक्ति पढ़ रहा है तो आप इंतजार करते करते आप किसी और काम में बिजी हो जाएंगे। और आपके पास आपकी खुद की बाइबल होना चाहिए ताकि आप प्रतिदिन परमेश्वर के वचन को पढ़ें। कितने लोग प्रतिदिन परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं? आप सबसे अच्छे व्यक्ति हैं परमेश्वर की निगाह में। और जितने नहीं पढ़ते आप पढ़ना शुरू करें। प्रतिदिन आपको परमेश्वर का वचन पढ़ना है और जब आप प्रतिदिन पढ़ेंगे तभी तो आप उसके ज्ञान को बढ़ा पाएंगे। बोले आमीन, आमीन। और मैं इसी के साथ में आपको एक चीज और बता देना चाहता हूं कि बहुत सारे लोगों की बाइबल हम देखते हैं कि, कि किस तरह उसको पता नहीं आप कहां पर उसको रखते हैं, है ना।
लगता है उसको, है ना, सरसों के तेल में डुबो देते हैं आप, पूरा तेल जैसा दिखता है। किसी की बाइबल यहाँ पर जैसे छूट जाती है तो उसको जब देखते हैं तो ऐसे लगता है उसको सिर में जब तेल लगाते हैं तो उसको भी तेल लगा के रखते हैं। उसका सम्मान करिए आप। आपके पास बाइबल है, उसमें कवर लगवाइए, आप उसको अन्य चीजों की तरह ना फेंके। वो तो आपके जीवन का स्रोत है। उसके लिए अपने घर में एक अच्छा स्थान बनाइए, वहां पर उसको रखिए। पढ़ने के बाद वहीं रखिए, ऐसे बाहर घर पर। यह आपके जीवन का स्रोत है। अपनी बाइबल को अपने कपड़ों से ज्यादा, अपने सोने चांदी से ज्यादा इसका आदर रखें, इसका सम्मान करें। आपको देखिए ये किस तरह बढ़ाते जाएगी। आमीन, हालेलुया। आप संगति करते हैं, इसके द्वारा आप वचन का ज्ञान पाएंगे। आप प्रतिदिन अपने घर पर जरूर वचनों को पढ़ें ताकि आप परमेश्वर के ज्ञान को प्राप्त कर पाएं। आमीन।